Samsung Galaxy S20 FE 5G या एस ट्वेंटी ट्वेंटी प्लस या अल्ट्रा है तो उसके अंदर आप fingerprint को किस तरीके से ऐड कर सकते हो। अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर fingerprint को ऐड करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे इस वाले फिंगर से स्क्रीन अनलॉक हो जाती है, लेकिन मेरे इस वाले fingerprint से नहीं होती, ना इससे होती, ना इससे होती। तो आप चाहते हो कि इसके अंदर मैं fingerprint को ऐड कर लूँ और आप जहाँ से fingerprint को पहले सेट करते हो वहाँ पर आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा कि आपको fingerprint ऐड करने का, ठीक है। वहाँ पर आपको fingerprint ऐड का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो आपको fingerprint ऐड का ऑप्शन कहाँ मिलेगा मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ से नीचे जाएंगे, नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन होगा लॉक स्क्रीन पर, इस पर आपको टैप कर लेना है। लॉक स्क्रीन पर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन टाइप पे टैप करना है। आपका जो भी लॉक स्क्रीन पर पैटर्न पासवर्ड हो आपको यहाँ पर कंफर्म कर देना है, ठीक है। यहाँ पर fingerprint लिखा है, इसको ऑफ करते हैं तो हमारा fingerprint यहाँ से रिमूव हो जाता है। तो आपको ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए पहले हम इसको यहाँ से ऑन करेंगे। ओके, यहाँ पर गए, हमारा fingerprint है यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब आपको ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से बैक जाना है, शुरू से बता देता हूँ, ठीक है। अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, नीचे जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन शो होगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, इस पर आपको टैप करना है। लॉक स्क्रीन पर आपको टैप कर देना है, fingerprint का ऑप्शन शो हो जाएगा, आपको यहाँ पर टैप करना है। आपको लॉक स्क्रीन का पैटर्न पासवर्ड वो भी कंफर्म कर देना है। और अब आपको यहाँ पर ऑप्शन शो होता है ऐड fingerprint, ठीक है। यहाँ पर आपको टैप करना है, रजिस्टर करना है। तो इस फिंगर का मेरा लगा पड़ा था, मैं इस वाले का लगा लेता हूँ। ओके, तो हम इसका फिंगर लगा लेते हैं। आपका यहाँ पर हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, तब आपके पास डन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ, हो चुका है। ओके, डन का ऑप्शन आ गया है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ से इसको ऑफ करना है। लॉक लग चुका है, अब इस वाले फिंगर से अनलॉक करेंगे, अब इससे भी अनलॉक हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप अपने फ़ोन के अंदर fingerprint को ऐड कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।